आज फिर मैं 9th entrance AMU की तैयारी करने वाले बच्चों के लिए टिप्स एंड ट्रिक्स लेकर हाजिर हुआ हूँ आज मैं आपको इंग्लिश, उर्दू और हिंदी में बताएंगे कि आप क्या पढ़ेंगे और किस चीज से सवालात आते हैं तो आईए बेगर देर किये हुए हम शुरू करते हैं पहले इंग्लिश में देखते हैं इंग्लिश से आपको बारा माक्स के सवाल होंगे कभी कभी दस मार्च के भी सवाल पूछ लिए जाते हैं आप प्रिवेस यस जब कॉश्चंस पेपर देखें तो सिर्फ आप उसे चार साल के ही सवाल देखिएगए उससे पहले का सलेबस कुछ और था, कुछ descriptive सवालात भी पूछे जाते थे इस वज़ा से आप previous four years के question देखिएगा उससे आपको अंदाजा होगा कि English, उर्दु और हिंदी में किस टाइप के सवालात पूछे जाते आईए हम देखते हैं, English Literature यानि के जो बुक है, NCRT की जो बुक यहां AMU के course में चलती है कभी कभी उससे एक से दो सवाल वो भी जो chapters और उसके authors हैं उसके बारे में पूछ लिए जाते हैं वरना साथे सवाल grammar बेस्ट ही होते हैं, अब grammar में किन चीजों से जादा सवालात होते हैं, आईए हम उसे देखते हैं grammar में 10 से 11 questions पुछे जाते हैं, उसमें सबसे जादा सवालात tense और पिरी पोजिशन से पुछे जाते हैं दो से तीन सवाल हर साल पुछे जाते हैं, इस वज़ा से इन दोनों चीजों पे आपको बहुत ही बारीकी से ध्यान देना होगा क्योंकि English grammar कोई भी कुछिसी भी subject का grammar बहुत ही बारीकी से जब तक आप नहीं समझेंगे जब तक सवालात आप से सही तरीका से सवाल नहीं हो पाएंगे उसके बाद articles से भी एक से दो सवाल पुछे जाते हैं, उसके बाद adjectives, pronoun, wise, narration, wise means active, passive, narration means direct, indirect, antonyms, synonyms से भी सवालात पुछे जाते हैं उसमें से आर्टिकल से एक से दो, adjective से एक से दो, pronoun से एक से दो, wise, narration, antonyms, synonyms से एक एक सवाल पुछे जाते हैं, कभी नहीं भी पुछे जाते हैं तो आपने देखा, कि English में आप इन ही चीजों को पढ़िए, तो आपके 10 से 12 सवाल बिलकुल आसानी से solve हो जाएंगे अब आईए देखते हैं कि अर्दो में क्या सवालात पुछे जाते हैं, अर्दो में 10 marks के सवालात पुछे जाते हैं, इसमें यहां पे जो किताब जो चलती है, A.M.E.S. पुल्स में अपनी जबान, सारे सवाल उसी किताब से होते हैं, उसी किताब के जो chapters के आखिर में जो exercise किसने लिखा है, या फिर एकतबास में से कोई एक लाइन उठाकर दे देंगे और किसी एक वर्ड को छोड़ देंगे और कहेंगे कि खाली जगां को भरिये, यहां पे कौन सा वर्ड होगा, चार आप्शन उसके नीचे दीए होंगे, और इसके अलावा बाकी सवाल, सारे व किस सवाल, कावाइश से होते हैं, कावाइश से क्या क्या होते हैं, वाहिश से जमा, पुछ लेता है वाहिश दे कर कि इसका जमा नीचे कौन सा है, उससे दो से तीन सवाल, मुताद जिद यानि उल्टा बताना, उससे भी दो से तीन सवाल, फैल से भी दो से तीन सवाल, इस उसके मानी से भी एक से दू सवाल मुझकर वह मौनस से भी एक से 2 सवाल मौहारा और उसके मानी से भी 1 से 2 सवाल हर साल पूछे जाते हैं, तो मैं कहूँगा आपके a.my schools की जो वुक है अर्दु के लिए अपनी जबाद जरूडर वही किताब खरीदें NCRT की वह भी किताबे उसी से सारे सवलात आते हैं वैसे मैं इन तीनों चीज इंगलेश उल्दू हिंदी अपने इस यूटूब कैनल के जरीए सारी चीजें मैं उस पे सारे लेक्शर डालूंगा और अगर आप उसे मानटली बारीकी से पढ़ेंगे तो सारे सवाल आपके बाअसानी सौल्व हो जाएंगे क्योंकि मैं ये अपने 16 साल के तजर्बे की बुनियाद पे कह रहा हूँ मैं 16 साल से बच्चों को ये कोशिंग करा रहा हूँ मैं यूटूब पे तो अभी आया हूँ लेकिन इससे पहले मैं 2000 एक से ही बच्चों को इस तरह की चीजों की कोशिंग मैं दे रहा हूँ और एक्सपरियन्स की बुनियाद पे मैं आपसे कहूँगा कि मैं जो चैनल पे डालू वीडियो लेक्चर तो आप उसे जरूर फॉलो करें आपके सारे ये सवालात सौल्व हो जाएंगे अगली साल मैं उम्मीद है कि 9 इंटनेंस की गाइड भी मार्किट में ले आऊंगा ताके सभी सभी लोगों को आसानी हो अब आईए हम देखते हैं कि हिंदी में कैसे सवालात पूछे दा हिंदी में 8 से 10 मांक्स के सवालात होते हैं कभी कभी 10 वरना 8 अगर इंग्लिस में 12 देंगे तो हिंदी में 8 देंगे इंग्लिस में 10 नंबर के देंगे तो हिंदी में भी 10 नंबर के देंगे इसमें भी भाषा और साहित से 1 से 2 सवाल यानि जो किताब यहाँ पे चलती है, उससे कि ये चैटर्स अराथर्स से 1-2 सवाल पुछेंगे, वरना सारे सवाल वियाकरें से ही खुआ करते हैं वियाकरम से क्या पूछेंगे शब्द वोई विलोंग, कोई शब्द देगे उससे उल्टा बताने को कहेंगे, उससे एक से दो सवाल होगा, पर्याय बाची शब्द, उससे भी एक से दो नमबर के सवालाथ होंगे, संगया, सर्वनाम, किरिया, विशेशन, अर्थो मानी से भ आपको नाकामी का मूँ देखना पड़ेगा यह मैं अपने तजर्बे की बुनियात पे कह रहा हूँ और यह मैंने देखा है कि जिन बच्चों ने इस तरह की चीज़ों को फालो की या जो मैंने तैयारी कराई उन चीज़ों को उन्होंने बहुत ही बारेती से स्टड़ी किया तो उनका सेलेक्शन ना हो उमिद है कि मेरा यह टिप्स और ट्रिक्स आपको पसंद आया होगा तो आप इसे लाइक, शेयर, कमेंट आप सब्सक्राइब करना ना भूले अगली बार मैं और आपके लिए टिप्स और ट्रिक्स लेकर हाजिर होंगा तब तक के लिए हमें इजाज़त दें Thank you very much